वामपंथी कुपढ़ हैं और आरएसएस वाले अनपढ़, ऐसा कहना है दोस्तों कुमार विश्वास का। दरअसल दोस्तों कुमार विश्वास उज्जैन आए हुए हैं राम कथा करने और राम कथा के पहले दिन ही कुमार विश्वास ने एक विवादास्पद बयान दे दिया है। आरएसएस वालों को अनपढ़ और वामपंथियों को कुपढ़ कहा है। शुद्ध हिंदी में समझे तो वो ये कह रहे हैं कि आरएसएस वाले अनपढ़ हैं जो कुछ पढ़े लिखे नहीं हैं और जो वामपंथी है वो गलत पढ़े लिखे हैं, मतलब जो उन्होंने पढ़ा है वो गलत पढ़ा है। दोस्तों जब आप ये वीडियो देखेंगे तो आपको साफ दिख जाएगा कि कुमार विश्वास ने बिल्कुल यही शब्द बोले हैं। और दोस्तों सबसे बड़ी ताज्जुब की बात आप ये देखेंगे इसमें कि जो ये कार्यक्रम करवाया गया है, राम कथा का आयोजन करवाया गया है, वो बीजेपी ने ही करवाया है। और उस मंच पर उज्जैन बीजेपी के बड़े-बड़े नेता, उज्जैन के सांसद माननीय श्री अनिल फिरोजिया जी, उज्जैन दक्षिण से विधायक मोहन यादव जी, बीजेपी के बड़े-बड़े नेता उस मंच पर बैठे हुए हैं, आरएसएस के लोग बैठे हुए हैं और उन्हीं के सामने कुमार विश्वास ने अपने बड़बोलेपन के कारण यह कह दिया कि आरएसएस वाले अनपढ़ होते हैं। हालांकि उन्होंने डायरेक्ट नहीं बोला कि आरएसएस वाले अनपढ़ होते हैं, बट जिस तरीके से उन्होंने बोला है उसका अर्थ यही निकलता है कि आरएसएस वाले अनपढ़ होते हैं। जब ये विवाद बढ़ता हुआ देखा कुमार विश्वास ने तो उन्होंने सफाई दे दी कि मुझे बुखार था। हालांकि उनकी तबीयत खराब है, बट उन्होंने एक इमोशनल वीडियो बनाया जिसमें उन्होंने कहा कि मुझे बुखार था, बट मैं यहाँ पर मुझे राम कथा कहनी थी, इसलिए भगवान महाकाल के आशीर्वाद से मैं कथा कह पा रहा हूँ। और उसमें उन्होंने ये कहा कि मैंने सिर्फ अपने स्टाफ के व्यक्ति के लिए कहा था कि तुम लोग कुछ पढ़ा भी करो, वेदों की बात करते हो बट वेद तुमने देखे ही नहीं है। इस टाइप से उन्होंने घुमाने फिराने घुमाने की कोशिश करी उस बात को कि जो मैंने बयान दिया है उसको मैं कवर कर दूं। हालांकि कुमार विश्वास को इस बयान के लिए माफ़ी मांग लेनी चाहिए, बट क्योंकि क्या होता है ना दोस्तों, जो व्यक्ति ज़्यादा बोलता है उसके साथ ये दिक्कत बहुत बड़ी रहती है कि वो कई बार कुछ ऐसी चीज़ बोल जाता है जो उसे नहीं बोलनी चाहिए। और ये हर उस व्यक्ति के साथ दिक्कत आती है जो ज़्यादा बोलता है, जिसे हम बड़बोला कहते हैं। तो दोस्तों आपके क्या विचार है कमेंट बॉक्स में रखिए। कुमार विश्वास ने क्या ये बात सही कही है, और अगर सही नहीं कही है तो क्या कुमार विश्वास को इसके लिए माफ़ी मांगनी चाहिए?